Hey guys, welcome back to my channel. तो कभी कभी तो मुझे ना खुद पे ही यकीन नहीं होता है, इतना प्राउड फील करती हूँ ना मैं कि यार इतना ज़्यादा टेस्टी खाना कैसे बना लेती हूँ मैं। सच में ये इतना ज़्यादा टेस्टी बना था ना कि मैं तो कंट्रोल ही नहीं कर पाई और किचन में ही खाना स्टार्ट कर दिया। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले आपको बाउल में ले लेना है दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और दो चम्मच मैदा। इक्वल क्वांटिटी में दोनों चीज़ें आपको लेनी है और फिर इसमें ऐड करेंगे आधे छोटे चम्मच black pepper powder, red chilli powder और नमक थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग और उसके बाद एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इस मिक्सचर को पानी के साथ हमें घोल लेना है अच्छे से। आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कुछ इस तरीके की होनी चाहिए, परफेक्ट कंसिस्टेंसी है ये। उसके बाद आपको इसमें ऐड कर देने हैं पनीर के क्यूब्स। आप अपनी पसंद के शेप में भी कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस तरीके से इसे कट कर लिया है और उसके बाद हमें करनी है इसके ऊपर कोटिंग। अच्छे से आप देख सकते हैं इस तरीके से। अब हमें इसे करना है फ्राई। तो चलिए चढ़ा लेते हैं कढ़ाई। हाई फ्लेम पे आपको कढ़ाई चढ़ानी है, ऑयल डालना है और आप अगर चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं कर रही हूँ यहाँ पे शैलो फ्राई। कोटेड पनीर को आपको एक एक करके इस तरीके से ऑयल में फ्राई कर लेना है। जी हाँ, मैं यहाँ पे शैलो फ्राई कर रही हूँ। अगेन आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इस तरीके से अलट पलट के मैंने इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है। ब्राउन होने तक आपको पनीर को फ्राई कर लेना है और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। और आप देखेंगे कि इतना ज़्यादा टेस्टी लग रहा था ये देखने में। ये देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और ये खाने में भी काफ़ी टेस्टी था। उसके बाद हमें सभी पनीर को फ्राई करके निकाल लेना है। क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि मैं पूरी फैमिली के लिए chilli paneer बना रही हूँ आज डिनर में। और उसके बाद उसी कढ़ाई में बचे हुए तेल में हमें लेना है बारीक कटे हुए लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आपको अगर बहुत ज़्यादा स्पाइसी करना है तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी यहाँ पे बढ़ा भी सकते हैं। उसके बाद हल्का सा सौटे करने के बाद हमें इसमें ऐड करना है शिमला मिर्च और प्याज को। इस तरीके से स्क्वायर शेप में शिमला मिर्च और प्याज को कट कर लेंगे और उसके बाद इसे डेढ़ से दो मिनट के लिए सौटे कर लेना है हाई फ्लेम पे। आपको यहाँ पे हमें उसे पकाना नहीं है, जस्ट सौटे करना है, हल्का सा भून लेना है और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे सॉस। तो आपके पास अगर कोई सॉस अवेलेबल ना हो तो आप स्किप कर दीजिए। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है सभी सॉसेस को एक चम्मच और दो टोमेटो, दो चम्मच टोमेटो केचप। तो सॉसेस के लिए आपको ले लेना है soya sauce, vinegar, red chilli, green chilli sauce और हाँ, एक बड़े चम्मच सेजवान चटनी ज़रूर से ऐड कीजिएगा, इससे टेस्ट में काफ़ी अच्छा डिफरेंस आपको देखने मिलेगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद स्वाद अनुसार हल्का सा नमक और ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करना है यहाँ पे। इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स, फ्लेम को कर देंगे लो यहाँ पे। उसके बाद हमें एक बाउल में लेना है एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और थोड़ा सा पानी डाल के इस मिक्सचर को बना लेंगे। मेक श्योर लम्स ना रहे और उसके बाद इसे ऐड कर देना है हमें अपने chilli paneer में। और ये देखिए, जैसे ही आप इस मिक्सचर को ऐड करेंगे ना, आप देखेंगे कि थिक होना स्टार्ट हो जाता है जो ये, सॉरी फॉर that. उसके बाद इसमें आपको पनीर ऐड कर देनी है और सभी पनीर को ऐड कर देने के बाद मिक्स कर देंगे अच्छे से। और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर और टेक्सचर आया है इसका गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और उसके बाद इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्प्रिंग ऑनियन, जो कि इसके स्वाद को और लुक को बेहद बढ़ा देती है। ज़रूर से ऐड करें और अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। और तारीफ़ें बटोरिए अपने फैमिली मेम्बर्स की, बच्चों की, घर में सभी को बेहद पसंद आने वाला है ये recipe. तो कैसी लगी वीडियो recipe कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा।